कोर्स कोड 502 विषय खोज विधि। नमस्कार साथियों, मैं ऋषभ कुमार आज आपके साथ खोज विधि पर चर्चा करने जा रहा हूँ। एक अध्यापक जब कक्षा में पढ़ाने जाता है तो उसके ध्यान में सबसे पहले वह विषय वस्तु आती है जिसका वह अध्यापन करने जा रहा है। कई बार यह हमारी पहल हमारे लिए सीमा बन जाती है और हम केवल विषय वस्तु को पढ़ाने का कार्य करने लगते हैं। इस प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी में निहित खोजी प्रवृत्ति को हम संज्ञान में नहीं ले पाते हैं। इसकी एक अन्य सीमा यह होती है कि क्या जानना है पर हम शिक्षण कार्य को करते हैं, लेकिन विद्यार्थी कैसे जान सकता है इस पक्ष की उपेक्षा हो जाती है। निर्माणवाद का सिद्धांत हमें यह बताता है कि विद्यार्थी स्वयं ज्ञान निर्माता की भूमिका में होता है और यदि उसे अवसर उपलब्ध कराए जाएँ तो वह ज्ञान निर्मित करने की प्रक्रिया में सक्रिय सहभागी बनता है। इस मान्यता के आधार पर खोज विधि विद्यार्थी को स्वयं से ज्ञान निर्मित करने का अवसर प्रदान करती है। खोज विधि शिक्षण की ऐसी विधि है जिसमें जितना संभव हो सके बच्चे को खोजकर्ता की भूमिका प्रदान की जाती है। अर्थात एक खोजकर्ता की भूमिका में बच्चे स्वयं से समस्या के लिए प्रमाण, आंकड़े और दावे एकत्रित करते हैं। शिक्षक इस प्रक्रिया का सुगम करता होता है। वह विद्यार्थी के लिए ऐसा परिवेश तैयार करता है जिससे विद्यार्थी अभिप्रेरित होकर संबंधित समस्या के लिए प्रमाण, आंकड़े और दावा एकत्रित करने का कार्य करें। यहाँ पर विद्यार्थी अकेले भी कार्य कर सकता है और समूह में भी कार्य कर सकता है। बेहतर यह होता है कि विद्यार्थी को हम खोजकर्ताओं के समूह में कार्य करने के लिए अभिप्रेरित करें। इस तरह से विद्यार्थी ज्ञान निर्माता की भूमिका में विषय के साथ प्रत्यक्षता संलग्न होता है, विषय की भाषा, विषय में ज्ञान निर्माण की विधि आदि से भी परिचित होता है। और इस सब के साथ सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि उच्च संज्ञानात्मक क्रियाएँ जैसे संश्लेषण, विश्लेषण, तर्क, तुलना आदि में विद्यार्थी की प्रत्यक्ष सहभागिता होती है। वह केवल सूचना का संग्राहक न बनके बल्कि सूचना को अपनी दृष्टि से व्याख्या करने वाला वैज्ञानिक बन जाता है। अभी तक मैंने खोज विधि की जिन विशेषताओं का उल्लेख किया उनको खोज विधि के चरण के रूप में मैं आपको समझाना चाहूँगा। खोज विधि के चार चरण होते हैं। हमें सबसे पहले एक ऐसी समस्या को पहचानना होता है जिसके लिए खोज विधि का उपयोग किया जा सके। इस समस्या की पहचान के बाद हमें उन संभावित स्रोतों को ढूंढना होता है जिनसे हम समस्या के समाधान के लिए आंकड़े और प्रमाण एकत्रित कर सकें। इसके लिए अवलोकन करना होता है, कुछ प्रयोग करना होता है, कुछ डिजाइन विकसित करनी होती है। ये अवलोकन, प्रयोग, परिकल्पनाएँ और डिजाइन जिस समस्या के संदर्भ में हम विकसित कर रहे हैं उसके समाधान का रास्ता होती हैं। इस रास्ते पर चलते हुए हम जिन आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं या जो भी अवलोकन करते हैं उनका विश्लेषण खोज विधि का एक महत्वपूर्ण चरण है। इस विश्लेषण के उपरांत हम मूल्यांकन करते हैं कि जिस समस्या के समाधान के लिए हमने परिकल्पना निर्मित की, क्या वह समस्या को हल कर पाने में समर्थ है। खोज विधि के इन चार चरणों को वैज्ञानिक विधि के समतुल्य भी समझा जा सकता है। खोज विधि के कक्षा में क्रियान्वयन को मैं एक उदाहरण द्वारा आपके सम्मुख प्रस्तुत करना चाहूँगा। मान लीजिए आप प्राथमिक कक्षा में पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन विषय पढ़ाना चाहते हैं। इस पाठ की तैयारी के लिए आपको घरेलू उपयोग की वस्तुएँ जैसे मोमबत्ती, चीनी, पानी, मक्खन आदि एकत्रित करना होगा। विज्ञान की प्रयोगशाला से आप एल्युमिनियम प्लेट और स्प्रिट लैंप की व्यवस्था कर सकते हैं। कक्षा में इन सामग्रियों से सज्जित होकर जब आप इस खोज समस्या के साथ पहुँचते हैं कि कक्षा आज पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन का अध्ययन करेगी, तो आपको विद्यार्थियों को इस प्रकार के निर्देश देने होंगे। कहना होगा कि विद्यार्थी आपके द्वारा ले आई गई वस्तुओं में से किसी एक वस्तु का चुनाव करें, उसकी वर्तमान अवस्था को नोट कर लें, स्प्रिट लैंप और एल्युमिनियम प्लेट के सहायता से चुनी गई वस्तु को गर्म करने का प्रयास करें। जैसे जैसे वस्तु गर्म होती है उसके अवलोकन को अपनी डायरी में नोट करते चलें और देखें क्या वस्तु जिस अवस्था में गर्म करना प्रारंभ की गई थी उसी अवस्था में रहती है या ताप के प्रभाव में उस वस्तु की अवस्था में परिवर्तन होता है। जब कक्षा के सभी विद्यार्थी इस प्रयोग के अवलोकनों को दर्ज कर लें तो उनके आंकड़ों पर कक्षा में चर्चा प्रारंभ कीजिए। इसके आधार पर आप कक्षा में पदार्थ की अवस्था परिवर्तन की संकल्पना का शिक्षण कर सकते हैं। आप स्वयं पाएँगे कि इस विधि में आपने केवल पदार्थ और उस पदार्थ के साथ प्रयोग करने के लिए सहायक सामग्री उपलब्ध कराई। विद्यार्थियों ने स्वयं गर्म करने की पूर्व की अवस्था, गर्म करने के बाद की अवस्था का अवलोकन किया और इसके आधार पर अवस्था में परिवर्तन की संकल्पना को समझा। कक्षा में खोज विधि के प्रयोग के इस उदाहरण के आधार पर कुछ आप महत्वपूर्ण बातों को समझ सकते हैं। अर्थात आपके पास कक्षा में खोज विधि के प्रयोग के लिए एक समस्या होनी चाहिए। वह समस्या इस प्रकार की हो जिसके लिए खोज विधि के प्रयोग की जा सके, जिसके लिए विद्यार्थी अवलोकन और आंकड़ों को एकत्रित कर सके। इस विधि को कक्षा में परिचित कराने से पूर्व आपको सम्यक तैयारी करनी चाहिए। किन किन सहायक सामग्रियों की आवश्यकता होगी, किस प्रकार से उन सहायक सामग्रियों का वितरण किया जाएगा, विद्यार्थी अकेले कार्य करेंगे या समूह में कार्य करेंगे, कौन से क्रियाकलाप कराने अपेक्षित हैं। आपको यहाँ स्वतंत्रता है, आप विद्यार्थियों के सम्मुख केवल समस्या प्रस्तुत कर सकते हैं, सामग्री और योजना का कार्य विद्यार्थियों पर भी छोड़ सकते हैं। यदि आप खोज विधि का कक्षा में पहले पहले प्रयोग कर रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आप समस्या और संसाधनों को लेकर जाएँ। धीरे धीरे कक्षा जब खोज विधि में पारंगत हो जाएगी तो आप कक्षा में केवल समस्या प्रस्तुत करेंगे, विद्यार्थी स्वयं समाधान और रास्ता ढूँढने के लिए अभिप्रेरित होंगे। कक्षा में शोध विधि के प्रयोग के दौरान ध्यान रखना चाहिए, पाठ की प्रस्तावना के तुरंत बाद विद्यार्थियों को सक्रिय किया जाए, अन्यथा कक्षा तितर बितर होने लगती है और खोज विधि का लक्ष्य पूरा नहीं हो पाता। शिक्षक को खोज विधि के दौरान विद्यार्थियों का मार्गदर्शन करना चाहिए, उनके बीच संवाद को उत्प्रेरित करना चाहिए और विचारोत्तेजक सवाल पूछे जाने चाहिए। इन सवालों के माध्यम से विचारों को परिष्कृत करने का प्रयास करना चाहिए। उदाहरण के लिए आप ऐसे सवाल पूछें, आप अवलोकन से क्या अनुमान लगा सकते हैं? पूर्व की गतिविधि और इस गतिविधि के परिणामों में कोई अंतर या समानता है? यदि प्रयोग की स्थिति बदल दें तो परिणाम बदलेगा क्या? क्या आप अपने साथी के मत से सहमत हैं? आपके ऐसे सवाल कक्षा में खोज विधि और खोज संस्कृति को स्थापित करेंगे।
जब कक्षा में प्रत्येक विद्यार्थी या समूह अपने कार्य का निष्पादन कर लें तो एक मार्गदर्शक के रूप में आपको उस चर्चा के निष्कर्ष को कक्षा में प्रस्तुत करना चाहिए। अभी तक मैंने खोज विधि के जिस उदाहरण और जिन संदर्भों की चर्चा की, उसके आधार पर आप छह महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान में रख सकते हैं। पहला, कक्षा के सम्मुख समस्या प्रस्तुति। दूसरा, समस्या पर मंथन और मनन। तीसरा, उस समस्या के लिए कार्य योजना का विकास। चौथा, कार्य योजना का क्रियान्वयन और आंकड़ों का एकत्रण। पांचवा, एकत्रित आंकड़ों का विश्लेषण। छठवां, विचारों की कक्षा में साझेदारी। इस प्रकार से एक समस्या के आधार पर विद्यार्थी स्वयं उस पर विचार करते हुए परिकल्पना का विकास, आंकड़ों को एकत्रित करके निष्कर्ष तक पहुँचने का कार्य करते हैं और इस पूरी प्रक्रिया में शिक्षक सुगमकर्ता की भूमिका निभाता है। खोज विधि का कक्षा में प्रयोग करने पर कक्षा की संस्कृति में भारी बदलाव देखा जा सकता है। सर्वप्रथम विद्यार्थी सीखने के लिए उत्साहित होंगे, उनमें आगे आने की प्रवृत्ति बलवती होगी, धीरे धीरे उनमें वैज्ञानिक अभिवृत्ति का विकास होगा, वे कक्षा में सवाल पूछना प्रारंभ करेंगे। इसके साथ साथ आपकी कक्षा में अधिगम की शैलियों में विविधता आएगी। एकल अधिगम, समूह अधिगम, प्रयोग द्वारा अधिगम, सामाजिक परिवेश से संदर्भ लेकर अधिगम, अखबारों का प्रयोग जैसे अनेक तरीकों का समावेश आप इस विधि द्वारा कक्षा में कर सकते हैं। हाँ, यह आवश्यक है कक्षा में इस विधि का प्रयोग करते समय सीखने का क्या उद्देश्य है यह कक्षा को स्पष्ट होना चाहिए। इसे आप छोटे छोटे अंशों में कक्षा के सम्मुख प्रस्तुत करें, कक्षा की राय को भी इसमें शामिल करें। इस तरह से कक्षा केवल समस्या को ही नहीं समझेगी बल्कि उस कार्य को करने की स्वयं ज़िम्मेदारी भी उठाने लगती है। इसके अलावा विद्यार्थी संभावित स्रोत और व्यक्तियों से मदद लेने को स्वतंत्र रहते हैं। शिक्षक के मार्गदर्शक की भूमिका कक्षा को लोकतांत्रिक बनाने का कार्य भी करती है। इस प्रकार से यदि एक शिक्षक कक्षा में शोध विधि का प्रयोग करता है तो सर्वप्रथम कक्षा विद्यार्थी केंद्रित बन जाती है, जहां विद्यार्थियों को ज्ञान निर्माण के लिए अवसर प्रदान किया जाता है। उनकी भूमिका स्वयं वैज्ञानिक की होती है। कक्षा में जिज्ञासा और वैज्ञानिक अभिवृत्ति का पोषण होता है और इस सबसे बढ़कर शिक्षक स्वयं की रचनात्मकता को जागृत रख सकते हैं और वे एक रचनात्मक शिक्षक के रूप में विद्यार्थी केंद्रित अधिगम की योजना का विकास कर सकते हैं। धन्यवाद।